हेलो एवरीवन, welcome to आपकी सक्सेस। फ्रेंड, आज मैं ज्योग्राफी से 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूँ जो सेलेक्टेड क्वेश्चंस हैं और आपको हर एग्जाम में ये देखने को मिलेंगे और ये प्रीवियस ईयर के हैं, पूरे 15 सालों के। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और जरा सा भी स्किप नहीं करिएगा। जैसे कि एसएससी में आ चुका है, रेलवे में आया, रेलवे में भी आया है, ओके, और बैंक में भी आया है। ठीक है, तो ये हर एग्जाम में लगभग इससे क्वेश्चन आ ही सकते हैं, इसलिए मैंने ये सब एग्जामों के नाम रखे हैं। ठीक है, जो जो एग्जाम में आ सकते हैं। तो फ्रेंड, चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, उच्च तापमान तथा अल्प वर्षा वाले क्षेत्रों में उगने वाले डैश हैं। इसका आंसर होगा फ्रेंड घास। फ्रेंड एक बात और, आपको जिस 25 में आप कितना स्कोर करते हैं यानी अटेम्प्ट करते हैं वो कमेंट सेक्शन में मेंशन जरूर करें, ताकि इससे मुझे पता चले कि आप लोगों को का तैयारी बहुत ही बढ़िया है। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित स्थानों में से किस एक में रुधिर वर्षा होती है? आंसर होगा option B Italy. Question number three है, राजाओं की घाटी अवस्थित है, तो राजाओं की घाटी अवस्थित है मिस्र में। क्वेश्चन नंबर फोर है, आइसोगैनिक आइसोकोनिक रेखाएं हैं, तो आइसोगोनिक रेखाएं क्या हैं? ऑप्शन डी इसका आंसर होगा, समान चुंबकीय झुकाव वाली रेखाएं हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से किस एक में जैव विभिन्नता सर्वाधिक होती है होगी? आंसर होगा ऑप्शन बी उष्णकटिबंधीय वन। ठीक है फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, रेडियो तरंगे के विक्षेपण के लिए वायुमंडल के निम्नलिखित स्तरों में से कौन सा स्तर उत्तरदायी है? आंसर होगा ऑप्शन बी आयन मंडल। क्वेश्चन नंबर सेवन है, सर्वप्रथम किस मानचित्रकार ने प्रक्षेप में स्थानों को उनके अक्षांश व देशांतर के अनुसार प्रदर्शित किया था? सेवन का आंसर होगा ऑप्शन ए मेरीनस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट है, विश्व का सबसे गहरा गर्त मेरियाना मेरियाना गर्त है, तो इसका आंसर होगा option B Philippines. Question number nine है, उलान बटोर राजधानी है, तो उलान बटोर किसकी राजधानी है? तो मंगोलिया की। आंसर होगा option A. Question number ten है, अल गजल रेगिस्तान किस देश में है? तो अल गजल रेगिस्तान किस देश में? ए सऊदी अरबिया में है। इसका आंसर होगा ए। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, विश्व का सबसे बड़ा दूरदर्शन केंद्र स्थित है।
तो आंसर होगा ऑप्शन सी, यूएसए में विश्व का सबसे बड़ा दूरदर्शन केंद्र स्थित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, विश्व जनसंख्या वितरण को सर्वाधिक प्रभावित करने वाला देश तथ्य है, करने वाला तथ्य है। तो ट्वेल्थ का आंसर होगा क्या? ऑप्शन डी, जलवायु विभिन्नता। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा भू आवेशित आवेष्टित देश है। आंसर होगा सी, मंगोलिया। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, दक्षिण दक्षिण गंगोत्री है। तो दक्षिण गंगोत्री जो है एंटार्क्टिका में स्थापित भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधान का क्या है? स्थायी केंद्र है, यानी कि option A is correct answer. Question number fifteen है, एस्किमो के घर कहलाते हैं। तो एस्किमो के घर कहलाते हैं इग्लू। ठीक है, इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, इग्लू कहलाते हैं एस्किमो के घर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, भ्रंश घाटी का निर्माण होता है। तो भ्रंश घाटी का निर्माण पृथ्वी की आंतरिक हलचल के कारण उसके किसी एक भाग के नीचे धंस जाने के धंस जाने से होता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, प्रातःकालीन शांति का देश कौन सा है? तो प्रातःकालीन शांति का देश क्या है? कोरिया है। आंसर होगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर एटीन है, तिराना किस देश की राजधानी है? तो तिराना किस देश की राजधानी है? अल्बानिया। आंसर होगा ऑप्शन बी, अल्बानिया की राजधानी है तिराना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, भारत के बीमारू राज्यों में सबसे घना आबाद राज्य है। तो बीमारू राज्यों में सबसे घना आबाद तो कौन सा होगा? आंसर होगा ऑप्शन ए, बिहार। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, संसार में निम्नतम प्रजनन दर है। तो संसार में निम्नतम प्रजनन दर क्या है? दर क्या है? इटली का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, उत्तर प्रदेश में शीतकालीन वर्षा का संबंध है। तो उत्तर प्रदेश में किसका शीतकालीन का वर्षा का संबंध है? तो समशीतोष्ण चक्रवात से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, भारतीय मौसम मानचित्र नहीं दर्शाता है। आंसर होगा ऑप्शन बी, समताप रेखाएँ। समताप रेखाएँ जो है भारतीय मौसम मानचित्र क्या नहीं दर्शाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, लघु हिमालय में स्थित दर्रे का नाम है। तो लघु हिमालय में स्थित दर्रे का नाम है क्या है? आंसर होगा ऑप्शन डी, शिपकिला। शिपकिला नाम है लघु हिमालय में स्थित दर्रे का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक कहते हैं? तो निम्नलिखित में किस नदी को बिहार का शोक कहते हैं? आंसर होगा ऑप्शन सी, कोसी नदी को क्या बिहार का शोक कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है और लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य मछली का सबसे बड़ा निर्यातक है, मछली का सबसे बड़ा निर्यातक? तो आंसर होगा ऑप्शन बी केरल राज्य। फ्रेंड, आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है 25 इंपॉर्टेंट के साथ। आप 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। फ्रेंड, आपने 25 क्वेश्चन में कितना अटेम्प्ट किया वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। और फ्रेंड, वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताएं और लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much.